हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम अपनी क्लास सिक्स RD Sharma की एक्सरसाइज 9.4 करेंगे और ये इस एक्सरसाइज का part~1 है जिसमें हम 8 क्वेश्चन करेंगे और जो बाकी क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, the price of 3 metre of cloth is rupees 79.50। कि 3 मीटर कपड़े का जो कीमत है ना वो इतने रुपए हैं। तो कहता है कि बताओ 15 मीटर कपड़े की कितनी होएगी। जब भी ऐसा केस आ जाए ना कि कुछ 3 की दी है और फिर 15 की पूछ ली, ऐसे ही कुछ भी पूछ ली, तो हमें क्या करना होता है, एक की कीमत निकालनी होती है। हमने इस वीडियो इस जब ये स्टार्ट किया था चैप्टर तो इसकी स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन पार्ट किया था, अगर आपने वो नहीं देखा हो तो उसको ज़रूर देखें। उसमें हमने एक unitary method पढ़ा था, ठीक है। वो unitary method अब इन सारे क्वेश्चंस में हम यूज़ करेंगे। unitary method का मतलब क्या है कि एक से ज़्यादा जितनी भी चीज़ की वैल्यू दी हुई है या उसका किसी चीज़ के साथ रिलेशन दिया हुआ है तो हम पहले एक का निकालेंगे और फिर जो पूछा उसका निकालेंगे, ठीक है। तो हमें स्टेटमेंट कहाँ से लिखनी होती है। अब हमें दो चीज़ दी है, एक तो मीटर और एक रुपीज़, दो दो क्वांटिटी दी है ना यहाँ पर। हम क्या करेंगे, हम दो, अम, अपने आसानी के लिए दो बॉक्स बना लेते हैं, ठीक है। ये हमारा मीटर का है, ये रुपीज़ का बॉक्स है, ठीक है। 3 मीटर यहाँ है, इसकी कीमत दी हुई है seven nine five zero, seven nine point five zero. फिर 15 मीटर की निकालनी है, ठीक है। हमें ये चेक करने के लिए कि हम इसको पहले लिखे इसको पहले लिखे, अब जिस तरफ दोनों चीज़ें पूरी हो जाती है ना वहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, cost of 3 metre cloth क्या है हमारे पास, rupees seven nine point five zero. अब cost of 1 metre cloth की क्या आएगी, seven nine point five zero. जो भी यहाँ वैल्यू होती है ना ऊपर, जैसे यहाँ पर 3 लिखा हुआ है वो डिवाइड में चली जाती है इसके पूरे के, ठीक है। अब पूछा है कि cost of 15 metre, 15 metre का पूछा है ना, तो 15 मीटर का क्या हो जाएगा, जब हमें 1 का निकालना होता है तो उससे ऊपर वाली वैल्यू डिवाइड हो जाती है और 1 से ज़्यादा जब हो जाता है, ठीक है, तो वो मल्टीप्लाई हो जाता है, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, हम कैंसिल कर देंगे, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, इसकी इससे साथ क्या कर देंगे मल्टीप्लाई। जब हम इसकी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, rupees three ninety seven point five zero, ठीक है। इस तरह से हमारा हो गया क्वेश्चन 1। देखो भाई second, cost of 17 chair, seventeen सत्रह कुर्सियों की कॉस्ट इतनी है। ये कहता है कि ये बताओ कितनी चेयर्स जो वो इतने रुपीज़ में खरीदी जाएंगी। तो हम अब ये नहीं लिखेंगे कॉस्ट ऑफ 17 चेयर, हम स्टेटमेंट क्या लिखेंगे कि इतने रुपए में 17 चेयर्स खरीदी जा रही हैं। हम बॉक्स बना लेंगे वापस, ये देखो ये बॉक्स हमारा चेयर का और ये है रुपीज़ का, ठीक है। चेयर कितनी है? सत्रह। कितने रुपीज़ हो गए? नाइन सिक्स ज़ीरो फाइव। अब दोबारा रुपीज़ दिए हुए ना, तो रुपीज़ हम लिख लेंगे। यहाँ पर हमारे पास दिए हुए five six five zero zero. Chair पूछी है तो यहाँ पर दो चीज़ें होगी और यहाँ पर सिर्फ एक चीज़ दी है, तो हम यहाँ से लिखना शुरू करेंगे, ठीक है। तो हम लिखेंगे chairs in rupees nine six zero five. कितनी चेयर आ रही इतने रुपए में? सेवनटीन। अब यहाँ जो दिया होता है उसके बाद हमें क्या बनाना होता है? हमेशा वन बनाना होता है। चेयर इन रुपीज़ वन, एक रुपये में कितनी चेयर आएंगी? सेवनटीन। ये जो भी लिखा हुआ है ये डिवाइड में जाता है हमेशा, ठीक है। अब पूछा कि इतने रुपए में, तो अगली लाइन में हम यही करेंगे, chairs in rupees five six five zero zero. इसके साथ क्या करते हैं हम, ये जो पहले लिखा हुआ था इसको सेम, ये हमारा मल्टीप्लाई में चला जाएगा फाइव सिक्स फाइव ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। जब हम इसको डिवाइड करेंगे, इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो है वो ये आंसर आ जाएगा। इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे nine six zero five zero zero, ठीक है, और डिवाइड बाई ये है ही नाइन सिक्स ज़ीरो फाइव। तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे यहाँ से तो ये पूरा वन पे हो रहा है और दो ज़ीरो बच गई ज़ीरो, यानी कि कितनी चेयर आ जाएंगी इतने रुपए में? इसका आंसर आ गया हमारे पास हंड्रेड, हंड्रेड चेयर्स आ जाएंगी, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन भी ऐसा ही है, कहता है तीन ferry loads are needed to carry one fifty peoples, ठीक है भाई, तीन जो है वो गाड़ियाँ चाहिए हमें एक सौ पचास लोगों के लेके जाने के लिए, एक बार में एक रिवर क्रॉस करवाने के लिए, ठीक है। तो कितने सारे लोग जो हैं वो चार गाड़ियों में जाएगा। अब देखो यहाँ पर गाड़ियाँ दी हुई है ना और हमारे पास लोग पूछे हुए हैं, तो गाड़ियाँ इस साइड लिखना है जैसे यहाँ लिखते थे, और लोग जो है वो इस साइड। तो हम लिखेंगे people in three ferry loads one fifty. अब यहाँ पर थ्री है तो यहाँ पर हमें पहले वन बनाना होता है और फिर जो पूछा है वो लिखना होता है, ठीक है। तो आगे लिखेंगे हम people in one ferry load कितने हो जाएंगे हमारे पास one fifty divide by three. People in पूछा कितना है फोर, फोर लिखेंगे हम, तो फोर में क्या करेंगे one fifty divide by three तो होता ही है, यहाँ पर वन से ज़्यादा हो जाए तो मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, जो भी पूछा है। सो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन ज़ीरो, अब इसकी मल्टीप्लाई कर लेंगे फिफ्टी की फोर से, तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और एक ज़ीरो तो ये ज़ीरो होगी, ये कितना हो गया हमारे पास टू हंड्रेड, यानी इसका आंसर क्या आ गया हमारे पास two hundred people. Fourth question है, if nine K G of rice cost rupees one zero two sorry one two zero point six zero, what will be the fifty K G of such quality. कहता है नौ किलोग्राम के चावल जो हैं अगर वो इतने रुपए में आ रहे हैं तो ये बताओ पचास किलोग्राम चावल कितने रुपए में आएंगे। तो हमें ये दो चीज़ें दी हुई हैं और ये एक दिया हुआ है, तो हम लिखेंगे cost of nine K G rice.
वन ट्वेंटी पॉइंट सिक्सटी। अब यहाँ पर हमें क्या बनाना था, वन के जी, unitary method use कर रहे हैं हम, तो क्या लिखेंगे one twenty point sixty divide by nine. अब पूछा क्या हुआ हमसे, फिफ्टी के जी, तो हम क्या करेंगे one twenty point sixty divide by nine multiply fifty. ठीक है, इसको सॉल्व कर लेंगे, इसको इनका पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पर ये पॉइंट हट गया, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, दो ज़ीरो आ जाएगी क्योंकि पॉइंट के बाद दो डिजिट हैं। ठीक है, इस ज़ीरो से यहाँ से एक ज़ीरो कैंसिल कर देंगे हम। अच्छा, उसके बाद ये कैंसिल कैंसिल हो रहा है तो हम इसको कर देंगे। अब जैसे ये क्या नाइन वन ज़ा नाइन ज़ीरो, यहाँ से करा नाइन वन ज़ा नाइन बचे कितने थ्री थर्टी, सो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स हो जाएगा, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन थ्री नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स और ज़ीरो। ठीक है, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, अब टू से कैंसिल किया ये टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सेवन ज़ा फोर्टी ज़ीरो, सिक्स सेवन ज़ीरो जो है इसका आंसर आ गया। तो इसमें कितने ये कॉस्ट जो है वो फिफ्टी के जी कितनी हो जाएगी, रुपीज़ सिक्स हंड्रेड सेवेंटी। ठीक है, फिफ्थ क्वेश्चन है, एक ट्रेन जो है वो दो सौ किलोमीटर चलती है पाँच घंटे में, तो ये बताओ वो सात घंटे में कितना चलेगी। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, डिस्टेंस, डिस्टेंस ही तो ट्रैवल किया, तो distance travelled by train in, देखो आवर दिए हुए ना तो हम यहाँ लिखेंगे फाइव आवर्स, दो सौ किलोमीटर। ठीक है, अब distance travelled by train in one hour, one hour में कितना हो जाएगा, डिवाइड करना वही, और डिस्टेंस ट्रैवल किया है ट्रेन के द्वारा कितने में पूछा है, सेवन आवर में पूछा है, तो सेवन का क्या कर देंगे, two hundred divide by five multiply seven. ठीक है, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा फाइव, फोर ज़ा ट्वेंटी ज़ीरो, फोर्टी मल्टीप्लाई सेवन यानी फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, और ज़ीरो जो है उसको साथ में लिखते ही हैं, तो कितना ट्रैवल किया सात घंटों में, टू हंड्रेड एटी किलोमीटर। ये फिफ्थ क्वेश्चन था। सिक्स क्या कहता है कि दस जो लड़के हैं वो डिग, डिग का मतलब होता है खोदना, पिट का मतलब होता है गड्ढा, यानी दस लड़के गड्ढा खोदते हैं बारह घंटे में, तो ये बताओ आठ लड़के कितने घंटे में खोदेंगे। ठीक है, तो हम लिख लेंगे ten boys dig pit in twelve hours. ठीक है, वन बॉय, एक लड़का कितने में खोदेगा, ट्वेल्व बाय टेन आवर में। अब पूछा कितना है, एट बॉयज़ पूछा है, तो हम वो लिख लेंगे। अब eight boys will dig pit in, क्या दिया हुआ था हमें, twelve divide by ten multiply eight. अब यहाँ पर हमारे पास जो आया हम उसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ट्वेल्व एट ज़ा one zero eight divide by ten, ये हो गया हमारे पास टेन पॉइंट एट आवर। ठीक है, सेवन्थ क्वेश्चन क्या कहता है? A man can do work eight hours daily and finish the work in twelve days. एक आदमी लगातार आठ घंटे काम करता है और वो बारह दिन में कर लेता है। अगर वो छः घंटे डेली काम करे तो वो कितने दिन में काम कंप्लीट करेगा? तो यहाँ पर घंटे और दिन दिए हुए हैं, तो हम लिखेंगे work done in eight hours daily. अगर एट आवर कर रहा है तो कितने में हो रहा है? ट्वेल्व डेज़ में। अब अगर वर्क वो करे सिर्फ एक घंटा डेली तो कितने दिन में होएगा? Twelve divide by eight. देखो भाई, टाइम और जो वर्क होता है ना उसमें उल्टा रिलेशन होता है। अगर कोई अगर आठ घंटे कोई डेली काम करके बारह दिन में कर रहा है और एक ही घंटा करे तो और ज़्यादा टाइम लग जाएगा उसको, तो यहाँ पर हमेशा मल्टीप्लाई होएगी, डिवाइड नहीं होएगा। ठीक है, अब कहता है कि छः घंटे डेली करेगा तो क्या होएगा? Work done in six hour. अब अगर छः दिन करेगा तो कम टाइम लगेगा ना, एक तो एक घंटा कर रहा था तब इतना लग रहा था, अब छः घंटे कर रहा है तो कम टाइम लगेगा ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा। ये सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, टू एट ज़ा फोर्टीन, सॉरी टू एट ज़ा सिक्सटीन। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आंसर आ गया? सिक्सटीन। यानी कितने दिन में काम कंप्लीट होएगा? सिक्सटीन डेज। ठीक है, यहाँ भी भाई सेम थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है इस वाले क्वेश्चन में भी कि भाई अगर दस लड़के बारह घंटे में खोद रहे हैं तो एक लड़का और ज़्यादा टाइम लगाएगा तो दस मल्टीप्लाई हो जाएगा, डिवाइड नहीं होगा यहाँ पे। ठीक है, और आठ लड़के अगर खोद देंगे तो फिर कम टाइम लगेगा, यहाँ पर आएगा twelve multiply ten by eight. और ये थोड़ी सी कैलकुलेशन रॉन्ग होगी यहाँ पर। अब ये कैंसिल करेंगे तो क्या आ जाएगा? टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री फाइव ज़ा थ्री मल्टीप्लाई फाइव यानी कि फिफ्टीन। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? फिफ्टीन आवर्स। ठीक है, एट्थ क्वेश्चन देखें, फिफ्टीन पोस्ट कार्ड जो वो इतने रुपए में छप रहे हैं, तो ये बताओ कि अगर थर्टी सिक्स पोस्ट कार्ड हमने खरीदने हैं तो उसका क्या करेंगे? यानी अगर फिफ्टीन पोस्ट कार्ड इतने रुपए के आ रहे हैं तो थर्टी सिक्स पोस्ट कार्ड कितने रुपए के आएंगे? तो हम लिखेंगे cost of fifteen post cards two point two five. अब हमें वन की तो निकालनी होती, तो cost of one post card. अब पंद्रह इतने के आए हैं तो एक पोस्ट कार्ड और भी कम रुपए का आएगा, तो हम क्या करेंगे? डिवाइड कर देंगे two point two five divide by fifteen. अब हमें निकालनी जिसकी उसकी निकाल लेते हैं, cost of thirty six post cards. Thirty six की निकालने के लिए क्या करेंगे? अब ये तो एक से ज़्यादा है तो हम क्या करेंगे? मल्टीप्लाई। ठीक है, फिफ्टीन मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स। अब ये जो है वो हम कैंसिल कर देंगे, फाइव थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स। अब आगे भी यहाँ से पॉइंट हटाएंगे इसके, तो यहाँ डबल ज़ीरो लग जाएँगे पॉइंट हटते ही, और यहाँ पे इसको आगे जब तक डिवाइड हो रहा है हम इसको डिवाइड करते जाएंगे, ठीक है। और हमारा ये कट पिट के आंसर जो है ना वो ये बचेगा five four zero divide by hundred, ठीक है, यानी कि फाइव पॉइंट फोर ज़ीरो। तो कितनी कॉस्ट हो जाएगी थर्टी सिक्स पोस्ट कार्ड की, rupees five point four zero, ठीक है। अब क्वेश्चन में आगे बोला है how many post card can be bought in forty five rupees, rupees forty five में कितने पोस्ट कार्ड आएंगे। तो हमें क्वेश्चन ना थोड़ा सा डिफरेंट करना होगा इससे। हमें इसमें ये देखना होगा कि अगर two point two five rupees में फिफ्टीन पोस्ट कार्ड आ रहे हैं तो फोर्टी फाइव रुपीज़ में कैसे आएंगे, हमें कम्प्लीटली अलग लिखना होगा। तो हम लिखेंगे post cards in rupees two point two five, fifteen मिल रहे थे। अब पोस्ट कार्ड अगर हमें एक ही रुपये में ख़रीदना हो तो हम कर, कम खरीद पाएंगे ना एक रुपये में, तो हम क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे इससे। लेकिन हमें ख़रीदने कितने रुपए में हैं, चालीस रुपये में, चालीस तो ज़्यादा हो गए, यानी कि अब हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। इनका पॉइंट पहले ही हटा देंगे तो यहाँ पर जीरो आ जाएगी डबल ऊपर, ठीक है। और अब हम इनको डिवाइड कर सकते हैं, जैसे फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, बचा यहाँ पर हमारे पास सेवन, फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, फिफ्टीन बच गया। ये कैंसिल किया हमारे पास थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री से नहीं होगा सॉरी फाइव से ही हो जाएगा, ये फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन ज़ीरो, ठीक है। तो ये हमारे पास बचा फोर्टी टू ज़ा एटी ज़ीरो divide by three, forty five आएगा भाई, क्या हो रहा है पता नहीं, आज ज़्यादा ही मिस्टेक हो गई। यहाँ फोर्टी फाइव आएगा, क्वेश्चन में फोर्टी फाइव दिया हुआ है, तो फोर्टी फाइव टू ज़ा करना हमें, फोर्टी फाइव टू ज़ा हमारे पास हो गया नाइन्टी, और ये एक ज़ीरो बची हुई थी तो ये ज़ीरो और divide by three, so three one ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन और ज़ीरो ज़ीरो, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, थ्री हंड्रेड पोस्ट कार्ड्स, ठीक है। जब भी हमें ज़्यादा चीज़ें दी हुई हैं, ज़्यादा क्वांटिटी दी हुई है और हमें एक उस ज़्यादा क्वांटिटी से एक निकालना होता है तो हम हमेशा डिवाइड करते हैं, ठीक है। और जब हमें किसी चीज़ की एक की वैल्यू दी होती है ना तो हम हमेशा क्या करेंगे, मान लो हमें एक चीज़ की वैल्यू दी है और एक से ज़्यादा पूछ रखी है कोई चीज़, तो हम हमेशा क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, ठीक है। अगर हमारे पास कोई चीज़ एक से कम, एक से ज़्यादा दी हुई है, एक से ज़्यादा की वैल्यू दी हुई है और एक की वैल्यू निकालनी तो हम डिवाइड करेंगे, ठीक है, इस चीज़ को इससे। और अगर एक की वैल्यू दी हुई है और एक से ज़्यादा की वैल्यू पूछी तो हम मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ हमने सारे क्वेश्चंस में ही करा, ये देखो यहाँ पर एक से ज़्यादा की दी हुई थी, फिर एक की निकालने के लिए डिवाइड किया ना इन दोनों को, और एक से ज़्यादा की निकालने के लिए मल्टीप्लाई किया, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सारे क्वेश्चंस जो इसके बचे हुए हैं इस एक्सरसाइज के हम नेक्स्ट वीडियो में करते हैं अपनी कंप्लीट। तब तक के लिए आप इन क्वेश्चंस के अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।